गुड मॉर्निंग बच्चो मैं भी अलगरवाल आज आप लोग को इस लेक्चर में पार्टनर्सी पे काउंट टॉपिक पास्ट एडजस्टमेंट का आईएसी 2017 में आया हुआ कोश्चन सुल्व करके समझाने का कोशिश करूँगा ये देखिए आपके सामने 2017 का कोश्चन है रोशन, महेंश, गोपी और जय एच चार पार्टनर है जिनका प्रॉफट शेरिंग रिश्यो 3 3 2 2 है कापिटल अगरवाल आपके सामने का बालेंस एट लाक, फिफ लाक, शिक्स लाक, शिक्स लाक After the accounts for the year ended, 31st March 16th were prepared. It was discovered that interest on capital at the rate 10% per annum as provided in partnership did, had not been credited to partner's capital account before distribution of profits. 31st March 16th का accounts finalize करने के बाद ये पता चला हम लोगों को कि interest on capital जो partnership did के अनुसार 10% देना चाहिए, उसको हम लोग देना भूल गए है. This is called error and omission. वो हम लोग देना भूल गए, ता आज उसको हम लोग को accounts में adjust करना है, interest on capital जो 10% हम लोग इग्नोर कर गए, आज उसका effect दिखाना है, इसको rectifying journal entry के थुरूर बनाना है. इसके लिए एक journal entry का ज़रूरत पड़ता है, वो journal entry pass करना है. Journal entry करने के पहले हमको working करके पता लगाना होगा, कि अगर interest on capital 10% partner को allow किया जाए, तो किस partner का credit निकलेगा, किस का debit निकलेगा, चलिए working करके देखते हैं, क्या position होता है, ठीक है? ये रख दिया आपके सामने format, चार partner के लिए चार कॉलम, एक total, सबसे पहला बाद, interest on capital, interest on capital 10% देना था, 8 लाग का 10% 80,000, 5 लाग का 10% 50,000, और वो दोनों 6-6 लाग था, तो 60,000, 60,000. ये हो गया, 250, अगर हम लोग interest on capital allow करते हैं, तो हमारा share of profit reduce करेगा, net profit से minus करेंगे, तो share of profit 2,50 कम होगा, net profit अगर नहीं दिया है, तो इसी को share of loss मान लिया जाएगा, a share of loss है, profit sharing ratio 3, 3, 2, 2 में distribute हो जाएगा, दो लाग पचास होगा, तो 75,000, 75,000, 50,000, 50,000. ये हुआ निल, इसका हुआ 5000, इसका माइनस में आया 25, इसका 10 positive आया, और इसका भी 10 positive आया, positive वाला credit होगा, negative वाला debit होगा, अब इसको आप थोड़ा समझ लो, interest अगर allow करते हैं, तो उसको 80,000 देना होगा, 75 उसके deduct हो जाएगा, capital debit हो जाएगा, ये credit हो जाएगा, तो ultimately 5000 credit होगा, इसके साथ भी वही case हो रहा, इसका 10,000 credit होगा, और इसके साथ भी same case है, इसका 10,000 credit होगा, तो ये तीनों अगर credit होते हैं, तो इसको debit करना पड़ेगा, चुकि capital fix है, ऐसा कुछ नहीं बोला है, तो हम लोग entry capital के help से कर देंगे, debit करते हैं महेश, महेश capital account debit, 25,000, तो रसंस, capital account 5000, तो गोपी's, capital account 10,000, तो जय, capital account 10,000, being net adjustment entry past, तो ये हो गया हम लोग का journal entry, working का जरुवत नहीं पड़ा, तो सबसे पहले हम लोग interest on capital allow करेंगे, तो partners को मिलेगा, अप फिर उसको loss मान के उनसे deduct कर लेंगे, तो final result positive वाला credit, negative वाला debit ये हो गया आपके सामने entry, ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा, विडियो को पॉच करके आप साथ में solve करो, ओके, thank you, bye.